जय हिंद, Future of India और आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे Indian Infotech and software limited company के बारे में। क्या बात होगी? बात ये होगी कि स्टॉक में आखिर इतनी गिरावट क्यों देखने को मिल रही है। तकरीबन 5-5% की गिरावट एक एक दिनों में इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। और जब से राइट इशू आपको पता होगा भी हाल ही में इस कंपनी का राइट इशू आया था और राइट इशू जब से क्लोज हुआ है उसके बाद से ही शेयर प्राइस में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसका क्या वजह है इस प्राइस को नीचे जाने का? और सबसे मेन सवाल, ये प्राइस जो लगता है नीचे आपको जा रही है, कहाँ तक नीचे जाएगा, कहाँ पे जाके प्राइस इसका सपोर्ट लेगा, ठहरेगा और उसके बाद फिर प्राइस आपको ऊपर की तरफ उठते हुए दिखेगा। तो इन्हीं सब चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए शुरुआत शुरू से करते हैं। यदि आप BSE India की वेबसाइट पर देखेंगे Indian Infotech and software limited company को, यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन में ओपन करूँ तो आपको दिखेगा कि स्टॉक लगातार इन दिनों लोअर सर्किट में आपको चलते हुए दिख रहा है। यहाँ पे देखिए लोअर सर्किट लगा है 7 मार्च को, इसके पहले यहाँ पर भी लोअर सर्किट लगा है 5 मार्च को, लोअर सर्किट यहाँ पर भी लगा है। लास्ट बार जो अपर सर्किट इस स्टॉक में लगा था 2 मार्च को लगा था। 2 मार्च के बाद से स्टॉक लगातार लोअर सर्किट में चल रहा है और जो कि स्टॉक लोअर सर्किट में चल रहा है तो प्राइस नीचे ही जाता है। और साथ ही दिक्कत ये हो जाती है कि जिसके पास पहले से इस कंपनी के शेयर्स हैं वो इसको सेल नहीं कर पाता है। तो लोअर सर्किट लगने का सबसे बड़ा दिक्कत यह है। तो इसी दिक्कत को इस वीडियो में हम लोग दूर करने का प्रयास करेंगे। देखिए Indian Infotech and software limited का हम लोग टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, बाद में चार्ट पर चलेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको कुछ स्ट्रॉन्ग चीज बताता हूँ। जैसे सबसे मेन स्ट्रॉन्ग चीज है कंपनी क्या काम करती है। तो आप सभी जानते हैं कि ये कंपनी जो इंडियन इन्फोटेक है नाम में सॉफ्टवेयर लगा है, लेकिन इसका सॉफ्टवेयर से कोई लेना देना नहीं है। बेसिकली ये एक NBFC company काम में देखेंगे तो ये लोन्स वगैरह प्रोवाइड करने का काम करती है, क्योंकि NBFC जो कंपनियां होती हैं वो लोन्स वगैरह बांटते बैंक की तरह ही काम करती है, लेकिन पूर्ण रूप से इनको बैंक का दर्जा नहीं मिलता। तो ये काफी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इस कंपनी के लिए, क्योंकि NBFC का चलन इन दिनों बढ़ रहा है और जैसे जैसे हमारा भारत का बाजार इकोनॉमी बढ़ रहा है, NBFC और इस सेक्टर में काम करने वाली कंपनियों का ग्रो भी उतनी ही तेजी से होने के चांसेज हैं। तो एक तो ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो गया। दूसरा, इस कंपनी का जो फंडामेंटल देखें तो फंडामेंटल भी स्ट्रॉन्गली मजबूत है कंपनी। फंडामेंटल भी तकरीबन 222 करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप है, PE भी ठीक ठाक है 40 के आसपास है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो 1 रुपये 75 पैसा कम होने के बाद आ गया है। हालांकि बुक वैल्यू से भी शेयर प्राइस कम हो गया है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि जब प्राइस बढ़ेगा तो बुक वैल्यू से तो ज़्यादा होगा ही, साथ में जो कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी और जो ROE है यह भी मजबूत हो जाएगा। कब मजबूत होगा? हालांकि अभी भी 0.27% के आसपास ये कोई कम नहीं है। एक पेनी स्टॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे तो जो रिटर्न ऑन इक्विटी ये साल भर में आपको प्रोवाइड करा रहा है, मतलब इसका मतलब ये हुआ कि आपके इन्वेस्टमेंट पे कंपनी कितना रिटर्न निकाल कर देने जा रही है, आपने जो शेयर्स बाई किया उस इक्विटी पे, तो 0.27% सालाना की यहाँ बात हो रही है। हालांकि ये कम है, लेकिन बीच बीच में शेयर के प्राइस बढ़ने से भी तो आपको फायदा होगा। तो ये चीज़ों को अब आगे मैं बता रहा हूँ, प्राइस कब बढ़ेगा, रिटर्न ऑन इक्विटी और तमाम चीज़ें कब बढ़ेंगी।
तो यहाँ पर देखेंगे कभी हम लोग एक साल के चार्ट पर आ गए और एक साल के चार्ट पर देखिए ये इसके लिए था एक कंसोलिडेशन जोन 2 रुपये का लेवल और 2 रुपये से तकरीबन 1 रुपये 60 पैसा पे आ जाते हैं। ये इसके बीच का जो एरिया है इसके लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। एक साल में कई बार इस कंसोलिडेशन रेंज में इसने समय बिताया, इस कंसोलिडेशन रेंज को ब्रेक करके प्राइस ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया और फिर ऊपर जाने के बाद फिर देखेंगे तो प्राइस धीरे धीरे करके इसी कंसोलिडेशन रेंज में आ गया है। आपके पास जिसके पास पहले से इस कंपनी के शेयर्स हैं, जिन लोगों ने काफ़ी समय से इसको होल्ड करके रखा है और जिन लोगों ने प्रॉफिट नहीं भी बुक किया है, तो वो ध्यान से सुनिए। आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है 1 रुपये 60 पैसा का लेवल। यदि इसका प्राइस 1 रुपये 60 पैसा के नीचे आता है तब आप इसमें से आपके पास जो भी इसमें होल्डिंग्स है उसमें से आप क्या कीजिएगा कि एक हाफ क्वांटिटी, मान लीजिए किसी के पास 10 शेयर है तो 5 शेयर उसमें से बेच देंगे, और कब तक जो बाकी के 5 शेयर को कब तक होल्ड करेंगे, जब तक प्राइस इस लेवल तक नहीं आ जाते। हालांकि 1 रुपये 20 पैसा का लेवल नहीं टच करेगा इसका जो प्राइस है, आप यकीन रखिए। प्राइस मुझे क्या लगता है पर्सनली कि इस कंसोलिडेशन में आने के बाद फिर से इसमें समय बिताएगा और कंसोलिडेशन में समय बिता के फिर प्राइस यहाँ से ऊपर निकलेगा तो इजीली आपको 3 रुपये तक शॉर्ट टर्म में आपको जाते हुए दिखेगा। तो इस कंसोलिडेशन में स्टॉक का प्राइस आ गया है, अब यहाँ पे आके मूवमेंट करेगा, समय बिताएगा, तो आपको घबराना नहीं है जिसके पास पहले से शेयर्स हैं। और यदि बहुत डर लगता है तो जैसे मैंने बताया कि इसमें से जो भी आपके पास शेयर्स हैं इस कंपनी के, उसमें से आधा बेच के निकल सकते हैं, बाकी के आधा होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट देखिए थोड़ा रिस्की होता है, लेकिन जब चलता है तो आपका सारे रिस्क को कवर कर देता है, जो भी लॉसेज हुए होते हैं यहाँ पे बरोबर कर देता है। तो जिन लोगों ने पैसा कमाना था यहाँ पर भी कमाया होगा, बहुत से लोग प्रॉफिट बुक किए होंगे, जो नहीं बुक किए उनको दोबारा मौका मिलेगा। इस कंसोलिडेशन में जो प्राइस आ गया है, फिर से इससे बाहर निकलने दीजिए, आपको पैसा कमाने का इसमें मौका मिलेगा। ये कुछ और भी मैं आपको इसमें स्ट्रॉन्ग पॉइंट बताता हूँ, जिससे जब आप इस कंपनी का बैलेंस शीट देखेंगे तो आप पाएंगे कंपनी के पास जो कर्ज है बहुत कम है, 30 लाख के आसपास है, और काफ़ी समय से, हालांकि पिछले बीच में जीरो भी हो गया था लेकिन फिर बढ़ा, और कंपनी चलाना है तो कर्ज थोड़े बहुत रहेंगे, तो ये कोई बहुत बड़ी कर्ज नहीं है। इसी बीच में आप देखेंगे तो जो कंपनी का रिजर्व पैसा है वो धीरे धीरे आपको बढ़ते हुए दिखेगा, जो कैश पैसा होता है वो कंपनी का बढ़ रहा है। कंपनी का इक्विटी कैपिटल भी ठीक ठाक है, एक करोड़ के आसपास है, तो ये काफ़ी बढ़े, सॉरी 100 करोड़ के आसपास, तो ये ठीक ठाक है। तो दिक्कत लोगों को यहाँ पे हो रही है कि कंपनी के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में आप देखते हैं, जो प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है वो कम हो रही है। ये लोगों के लिए एक चिंता की बात हो सकती है, लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये उतनी चिंता की बात नहीं है, क्योंकि देखिए पेनी स्टॉक में वैसे तो प्रमोटर्स होते ही नहीं है, और जो प्रमोटर्स अपना माल बेच रहे हैं तो हमें इससे नहीं घबराना। हमें पेनी स्टॉक में क्या करना है कि ये देखना है मोमेंटम कब आ रहा है, और मोमेंटम पर हम उसमें बाई की रणनीति बनाते हैं, उसके बाद अपना प्रॉफिट टारगेट हिट होता है, प्रॉफिट बुक करते हैं, बाहर निकल जाते हैं। लंबी अवधि के निवेश से भी यदि आप इस स्टॉक में सोचते हैं तो लॉन्ग टर्म के पॉइंट से जैसे बताया कि जो कंपनी काम करती है, जिस सेक्टर में काम करती है, इसका भविष्य है, तो इसके हिसाब से भी लॉन्ग टर्म में स्टॉक आपको बेनिफिशियल हो सकता है। तो आप इस पर ध्यान मत दीजिए कब प्रमोटर्स आ रहे हैं कब प्रमोटर्स जा रहे हैं। आपका होल्डिंग है तो आप अपने स्टॉप लॉस और टारगेट का वेट कीजिए, जो हिट हो उसके हिसाब से आप अपना काम कीजिए। मेरे ओवरऑल पॉइंट ऑफ व्यू से यदि समझेंगे Indian Infotech and software limited तो एक बेहतरीन स्टॉक है। यदि आपका होल्डिंग है तो जो मैंने लेवल बताया है वहाँ पर आप ध्यान दीजिए और उस हिसाब से काम कीजिए। कोई कंफ्यूजन है, सवाल है तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। व्यक्तिगत रूप से जुड़कर बातें करने के लिए मुझको Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।